आग्रा में सरवाधेत लोगप्रिय चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें नगला बिदी चंद में हुई बच्ची की मौत के बाद जहां सियासत गर्म है वहीं जिलातकारी ने इस परिवार के हर संभो मदद के लिए प्रशासनिक टीम को अलट कर दिया है इस मावबले में जिलातकारी का कहना है कि अगर जिले में ऐसी कोई विगट नहीं होती है तो उसके लिए सीधे ग्राम परधान और ग्राम विकास अधकारी की जिम्मेदारी होगी और जवाब दे ही ताय होगी नगला बिदिचंद में हुई बच्ची की मौत पर जिलातकारी गंभीर है उन्होंने पीडित परिवार के मदद के लिए इस सभी भागों को अलर्ट कर दिया है इस मामले में जिलातकारी का कहना है कि किसी भी परिवार में मौत होती है तो दुख सभी को होता है मेरी समेदना उस परिवार के साथ है बच्ची की मौत की जाँ चिकिस्य टीम ने की है मौत का कारण अच्छी चिकिस्य सिवर नहीं मिल पाना है डीम ने माना की परिवार गरीब है सरकार की योजनाओं का लाब दिये जाने के लिए सम्मंदित विभागों को निदेश दे दिये गए है जहां तक उस परिवार का प्रशन है परिवार गरीब है वह कई सारे जो पेंसेंस हमारी स्कीम्स हैं या हमारी जो सरकारी स्कीम्स हैं उसमें कुछ पात्र निकल के आ रहे थे जिरातकारी का कहना है कि पहले पीडित परिवार को मदद पहुंचाई जा रही है इस मामले की जांच होगी और दोशियों के खिलाब कारवाई की जाएगी डियम ने कहा कि पंचायती राज ब्योस्ता में ग्राम परधान और ग्राम सभा सचीव सीधे जिमेदार होते हैं उनकी जिमेदारी है कि हर एक परिवार पर निगाह रखें और जरुवत मंद को सरकारी योजनाओं का पूरा लाब दिलाने के लिए सब भी अपचारिकताएं पूरी कराएं आपको बता दे कि नैनाना ब्रामः के नगला बिदिचंद में दलिद परिवार की बेटी सूनिया की मौत इलाज के अभाव में हो गई थी जिस पर कॉंग्रेस महासच्यों प्रियंका गांधी से लेकर सपा महासच्यों रामदिलाल सुमन और कॉंग्रेस्यों ने सरकार पर सवाल उठाये थे बिजब अगेल सी न्यूज आगरा